दोस्तों स्वागत है आपका TECHVILLA यूट्यूब चैनल में। इस वीडियो में हम देखने वाले हैं NetGO App के बारे में। जी जी हाँ दोस्तों, NetGO Private Net Access नाम से ये ऐप है और ये क्या है और NetGO App को कैसे यूज़ करते हैं और NetGO app private net access actual में क्या है। तो यहाँ पे दोस्तों ऑब्वियसली प्राइवेट नेटवर्क एक्सेस है तो मतलब ये वीपीएन है दोस्तों, एक वीपीएन ऐप है जिसको आप यूज़ करके दोस्तों उन सारे कंटेंट को यूज़ कर सकते हैं, देख सकते हैं, अनलॉक कर सकते हैं जिनको आप अपने आईपी एड्रेस में जो आपके ब्लॉग हैं। तो बेसिकली ज़्यादातर लोग इसके लिए यूज़ करते हैं। कुछ लोग इसको गेम्स खेलने के लिए यूज़ करते हैं जो उनकी कंट्री में बैन है उन गेम्स को खेलते हैं दोस्तों। इसके अलावा कुछ लोग सेफ्टी पर्पज़ से भी यूज़ करते हैं जो नहीं चाहते हैं कि उनको ट्रेस किया जाए। हालांकि मैं आपको ये बता दूं दोस्तों कि इससे जो वीपीएन के थ्रू जो है आईपी एड्रेस चेंज हो जाता है, आप उन कंटेंट को देख पाते हैं और यूज़ कर पाते हैं जो आपके यहाँ बैन नहीं है। लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि आप ट्रेस नहीं किए जा रहे होंगे या फिर आप जो है इसमें टोटल तरीके से हाइड हैं। तो इस चीज़ का हमेशा ध्यान रखिए और वही चीज़ें करिए जो प्योर रूप से लीगल हों। तो यहाँ पर NetGO App को हम दोस्तों इंस्टॉल कर लेते हैं और इसका जो है दोस्तों आप देख सकते हैं टेन एम बी का ऐप है, फोर पॉइंट वन इसका रिव्यू अच्छा है दोस्तों और एक करोड़ से ज़्यादा दोस्तों इसको लोगों ने यूज़ किया हुआ है। तो वन टैप इसमें आप कनेक्ट कर सकते हैं, कंटेंट इसका यूज़ कर सकते हैं, लोकेशन आपकी आईपी एड्रेस की चेंज कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें आप इसके अंदर में दोस्तों कर सकते हैं। तो दोस्तों ये हमारा वीपीएन गो नाम से ये ऐप इंस्टॉल हो चुका है। इसको हम ओपन कर लेते हैं दोस्तों। ओपन करने के बाद में इस तरह की स्क्रीन आपके सामने आ जाती है जिसमें आपको इसकी प्राइवेसी पॉलिसी को एग्री कर देना होगा दोस्तों। एग्री पे क्लिक करने के बाद में दोस्तों ये आपका ऐप लोड होने लगेगा और वीपीएन गो नाम से आपको बीच में इसमें हो सकता है थोड़ा बहुत ऐड वगैरह देखने को मिल जाए दोस्तों, तो उसे आप क्रॉस कर दीजिएगा। और इसके बाद में यहाँ कनेक्ट वाला बटन है, इस पर आपको क्लिक कर देना है और ये appear at the top of your screen option आएगा, ओके पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ओके पे क्लिक कर देते हैं यहाँ से कनेक्शन होएगा दोस्तों, इसका कनेक्टिंग वाला ऑप्शन आएगा। जिसके बाद में ये जो है कनेक्ट हमारा वीपीएन हो रहा है, थोड़ा सा टाइम ये लेगा दोस्तों। और देख सकते हैं यहाँ पे हमारा कनेक्शन स्टैब्लिश हो सक-, हो चुका है दोस्तों। और स्पीड टेस्ट का ऑप्शन यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है, इसमें आप स्पीड टेस्ट भी इसका कर सकते हैं। आपकी जो नेट की स्पीड है वो क्या है वो यहाँ से चेक कर सकते हैं। नहीं तो बैक चले जाइए, जाने के बाद में ऊपर जहाँ यूएस लिखा है या आपके में कुछ और लिखा है उस पर आप क्लिक करिए और यहाँ से आपको और भी लोकेशन अगर आपको देखने को मिल रही है तो वहाँ पर आप ले सकते हैं। प्रीमियम वाले ऑप्शन में आपको कुछ क्विक सर्वर वाला ऑप्शन है, वहाँ पे आपको देखने को मिल सकते हैं। नहीं तो बेसिक वाले में आपको जो सर्वर देखने को मिल रहे हैं वहाँ से आप उनको कनेक्टेड रख सकते हैं दोस्तों। इसके अलावा नीचे आपको एक ऑटो वाला ऑप्शन है, आई के ई वी टू ऑप्शन है दोस्तों, और ओपन वी पी एन भी आप चाहें तो यहाँ से कनेक्ट कर सकते हैं। इनके थ्रू भी आप कनेक्शन इसका एस्टेब्लिश कर सकते हैं दोस्तों।
तो इस तरह से दोस्तों आपको जो है वीपीएन गो ऐप को यूज़ करना है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा दोस्तों NetGO private net access नाम से ऐप को कैसे चलाना है। बिल्कुल सेम जैसा मैंने बताया उसी तरह से आप इसको यूज़ करिए और इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए बने रहिए TECHVILLA यूट्यूब चैनल में। स्टे रहो।